हेलो फ्रेंट्स मेरा नाम है राजंदर फड़ते रहे इस चैनल पे दोस्तों आपका सौगत है दोस्तों आज हम देखने वाले कि Google एड़सन है क्या गूगल एड़सन पेशा पे कैसी करते है उसके बेनिफिट्स क्या है आज इसी के बारे में हैं आपको बताने वाले है तो च उख्य काम है high quality content और अधिक traffic वाले blogs website पर आड़ दिखाना और उससे होने वाले लाब में से अपना हिस्सा काट कर उस blog website owner को प्रदान कर देना जिसके blog website पर लगे आड़ से ये revenue प्राप्तो हुआ है यह CPC मतलब cost per click और CPI cost per impression के हिसाब से blogger को payment करती है इसके द्वारा Google blog content, user location और अन्य कई factor को ध्यान में रखते हुए किसी blog पर आड़ पोस्ट करता है ये आड़ text, image, video या interactive media context के रूप में होते दोस्तो Google Adson अलग-अलग तरीके एड़ दिखाता है हमारे website या blog पर तो दोस्तो अभी हम देखते हैं कि Google Adson का फाइदा क्या, benefit क्या है तो दोस्तो Google Adson का सबसे फाइदा तो ये है कि इसके project से आप अपने blog से पेशा कमा सकते हैं जब कोई एक visitor आपके website या blog पर विजित करता है और उस ad पर click करता है तो हमारा click करता है तो उसमें हमें उसका पेशा मिलता है दोस्तो पहले बार Google Adson का approval मिलना थोड़ा कटिन होता है लेकिन एक बार आपको approval मिल जाता है तो उसका आप नेमों का पालंग करते हैं तो आपको उसमें कोई परिशानी नहीं होगी दोस्तो contextual ad network होना इसका एक महतुपूर्ण लाब है contextual ad network का meaning है कि ये आपके blog के नीचे जैसे की Google प्रोड़क गूगल एब यदी ही लगाता है इससे इन ads के click होने की संभावता बढ़ती है और इसके click बढ़ने से आपकी income बढ़ती है ये ads दिखाने के लिए एक और method का प्रोएक भी करता है जिसके cookies method कहा जाता है जिसको cookies method कहा जाता है cookies method में ये visitor की search history पर आधारित ad show करता है इसकी method से भी click होने की संभावता बढ़ जाती है दोस्तो इसके आलावा Google एडिसन का सबसे बढ़ा फायदा ये है कि ये आपके account में direct payment करती है तो दोस्तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तो हमारे ये वीडियो आपको पसंत आये तो वीडियो को दोस्तो लाइक करना और ज्यादा से ज्यादो लोगों को share करना और हमारे चैनल को subscribe करना मत भूलना